प्रश्न उन्नीस, एक घनाभ के तीन संलग्न फलकों के क्षेत्रफल एक्स, वाई और जेड हैं, यदि उसका आयतन भी हो तो सिद्ध कीजिए कि भी स्क्वायर बराबर एक्स वाई जेड। प्रश्न उन्नीस, तो लिखेंगे घनाभ, घनाभ का आयतन, घनाभ का आयतन का सूत्र क्या होता है? L into B into H, L into B into H, यानी लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई। एल क्या हुआ लंबाई, बी हुआ चौड़ाई और एच हुआ ऊंचाई, यानी length breadth height, length into breadth into height. तो घनाभ का आयतन का सूत्र होता है L into B into H. तो प्रश्न में दिया हुआ है कि यदि उसका आयतन भी हो, तो देखिए हम लिख लेंगे, लिखेंगे प्रश्न से भी बराबर L into B into H. घनाभ का आयतन भी दिया हुआ है प्रश्न में, कह रहा है यदि उसका आयतन भी हो तो घन का आयतन को भी लिख लेंगे, यानी भी बराबर L into B into H, इसको हम पहला लिख लेंगे, ठीक है। अब कह रहा है कि घनाभ के तीन संलग्न फलकों के क्षेत्रफल, तो देखिए क्षेत्रफल दिया हुआ है तीनों संलग्न फलकों का, यानी एल इंटू बी दिया बराबर एक्स दिया हुआ है, कॉमा एल इंटू बी बराबर एक्स, बी इंटू एच बराबर बाई दिया हुआ है और एच इंटू एल जेड, ठीक है। एल इंटू बी बराबर एक्स, बी इंटू एच बराबर बाई, एच इंटू एल बराबर जेड। क्षेत्रफल दिया हुआ है तो क्षेत्रफल लंबाई गुना चौड़ाई होता है। तो देखिए तीन संलग्न फलक है, तो एक में हो जाएगा लंबाई गुना चौड़ाई, दूसरा में हो जाएगा चौड़ाई गुना ऊंचाई और तीसरा में हो जाएगा ऊंचाई गुना लंबाई। तो इन सबको गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, L into B into B into H into H into L, बराबर X into Y into Z, इस तरह लिख लेंगे। देखिए सबको गुना कर दिया, जो बायां तरफ है उसको बायां तरफ से और जो दायां तरफ है उसको दायां तरफ से। तो एल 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 दो बार है तो एल स्क्वायर लिख लेंगे, बी और बी दो बार है तो बी स्क्वायर, एच भी दो बार है तो एच स्क्वायर बराबर एक्स गुना बाई गुना जेड हो जाएगा एक्स बाई जेड। अब देखिए एल तीनों पे घात दो है तो हम इसको लिख लेंगे L into B into H का घात दो, पूरा पे घात दो दे देंगे, बराबर एक्स बाई जेड। अब L into B into H क्या है, आयतन है, प्रश्न में दिया हुआ है, इसको हम पहला लिखे थे। तो L into B into H के जगह पे भी लिख लेंगे तो भी का घात दो बराबर हो जाएगा एक्स बाई जेड। तो लिख लेंगे क्यों, तो पहला से पहला में हम क्या माने थे, L into B into H बराबर भी, तो देखिए L into B into H के जगह पे भी रख लेंगे तो भी स्क्वायर बराबर एक्स बाई जेड, यही सिद्ध करना था तो हम यहाँ पे लिखेंगे सिद्ध हुआ, तो भी स्क्वायर बराबर एक्स बाई जेड सिद्ध हुआ। तो इस तरह प्रश्न उन्नीस हल करेंगे। तो जब भी तीन संलग्न फलकों का क्षेत्रफल दिया हो घनाभ का, तो इसमें हम लिख लेंगे एल इंटू बी बराबर एक्स, बी इंटू एच बराबर बाई और एच इंटू एल बराबर जेड, क्योंकि तीनों संलग्न फलकों का क्षेत्रफल इसी तरह निकलेगा। पहला में हो जाएगा लंबाई गुना चौड़ाई, फिर चौड़ाई गुना ऊंचाई, फिर ऊंचाई गुना लंबाई। प्रश्न बीस, एक घन का पूर्ण पृष्ठ एक हजार चौदह वर्ग सेंटीमीटर है तो उसका आयतन ज्ञात कीजिए। प्रश्न बीस, तो लिखेंगे क्या दिया हुआ है हमें, घन का पूर्ण पृष्ठ, घन का पूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर कितना दिया हुआ है, एक हजार चौदह वर्ग सेंटीमीटर, इस तरह लिख लेंगे। तो घन का पूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल एक हज़ार चौदह वर्ग सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। तो घन का पूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल का सूत्र होता है छः गुना भुजा का वर्ग, छः गुना भुजा का वर्ग, ठीक है। तो जिसको कि छः एल स्क्वायर भी कह सक कहते हैं या छः ए स्क्वायर, तो भुजा को ए से भी लिखते हैं या एल से भी, तो हम इसको डायरेक्ट लिख दिए हैं छः गुना भुजा का वर्ग। ये होता है घन का पूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, यानी भुजा अगर दिया हो घन का तो छः से गुना करके भुजा का वर्ग में छः गुना कर देंगे तो आ जाएगा घन का पूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो इसका सूत्र होता है घन का पूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल का सूत्र होता है छः गुना भुजा का वर्ग बराबर कितना दिया हुआ है, एक हजार चौदह वर्ग सेंटीमीटर ये दिया हुआ है। अब देखिए तो हम लिख लेंगे भुजा का वर्ग बराबर हो जाएगा एक हजार चौदह बटा छः, ठीक है, एक हजार चौदह बटा छः, क्योंकि छः जो है गुना में है बराबर के बायां तरफ भुजा के साथ, भुजा का वर्ग के साथ, तो दायां तरफ जाएगा तो भाग में हो जाएगा। अब छः से इसको भाग देंगे या छः से इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, तो देखिए छः गुना एक छः, चार इधर गया तो इकतालीस हो गया, तो छः छः छत्तीस, छः बार में लगाएंगे, पाँच इधर गया तो चौवन, यानी नौ छः चौवन, एक सौ उनहत्तर। तो एक हज़ार चौदह को छः से भाग दे भाग देंगे तो क्या आ जाएगा, एक सौ उनहत्तर। तो भुजा बराबर कितना आ जाएगा, भुजा बराबर हो जाएगा अंडर रूट एक सौ उनहत्तर। भुजा का वर्ग है बराबर के बायां तरफ, तो वर्ग को दायां तरफ भेजेंगे तो अंडर रूट हो जाएगा, यानी अंडर रूट एक सौ उनहत्तर जो कि हो जाएगा तेरह। तो एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल क्या होता है, तेरह।
तो भुजा बराबर कितना आ गया, तेरह सेंटीमीटर, क्योंकि सेंटीमीटर में दिया हुआ है। देखिए पूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में है तो भुजा क्या में आएगा, सेंटीमीटर में, यानी भुजा बराबर आ गया है तेरह सेंटीमीटर। किसका भुजा, तो घन का भुजा। अब हमसे पूछ रहा है घन का उसका आयतन निकालने के लिए, तो देखिए लिखेंगे घन का आयतन, घन का आयतन बराबर क्या सूत्र होता है, ए क्यू लिख सकते हैं या भुजा का क्यू, यानी भुजा गुना भुजा गुना भुजा। तो कितना आया है, तेरह सेंटीमीटर, यानी तेरह का घात तीन घन सेंटीमीटर, क्योंकि आयतन है तो घन में ही होगा, यानी घन सेंटीमीटर लिख लेंगे। तो तेरह का घात तीन यानी तेरह गुना तेरह गुना तेरह कितना हो जाएगा, तो तेरह गुना तेरह कितना हो जाएगा, तेरह उनचालीस, तेरह नौ यानी एक सौ उनहत्तर। अब एक सौ उनहत्तर गुना तेरह करेंगे, नौ तिया सत्ताईस, छः तिया अठारह, दो बीस, तीन दो पाँच, नौ छः एक, सात नौ छः पाँच ग्यारह, कितना आ गया, दो हज़ार एक सौ संतानवे। तो लिख लेंगे दो हज़ार एक सौ संतानवे घन सेंटीमीटर, यानी सेंटीमीटर का घात तीन। तो इस तरह से प्रश्न बीस हल करेंगे। प्रश्न इक्कीस, एक आयताकार ठोस की लंबाई और चौड़ाई उसकी ऊंचाई की दुगनी है, यदि विकर्ण की लंबाई बारह मीटर हो तो उसका आयतन ज्ञात कीजिए। प्रश्न इक्कीस, तो एक आयताकार ठोस की लंबाई और चौड़ाई उसकी ऊंचाई की दुगनी है, तो हम लिखेंगे माना कि आयताकार ठोस की ऊंचाई बराबर एक्स मीटर। क्या मान लेंगे? आयताकार ठोस की ऊंचाई एक्स मीटर मान लेंगे। तो ऊंचाई को ही एक्स क्यों मानेंगे? क्योंकि कह रहा है कि आयताकार ठोस की लंबाई और चौड़ाई उसकी ऊंचाई की दुगनी है, यानी ऊंचाई जितना रहेगा उसका दुगना है लंबाई और चौड़ाई, तो ऊंचाई को ही एक्स मान लेंगे। तो लंबाई चौड़ाई कितना हो जाएगा? तो लिखेंगे अतः लंबाई बराबर दो एक्स मीटर और चौड़ाई कितना हो जाएगा? चौड़ाई बराबर दो एक्स मीटर। तो लंबाई और चौड़ाई उसकी ऊंचाई की दुगनी है, यानी जितना ऊंचाई है उसका दुगना है लंबाई और चौड़ाई। तो देखिए ऊंचाई को एक्स माने हैं तो लंबाई दो एक्स और चौड़ाई भी दो एक्स हो जाएगा मीटर। अब कह रहा है यदि विकर्ण की लंबाई, तो घनाभ का विकर्ण दिया हुआ है तो लिखेंगे, तो जब लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई है तो घनाभ ही हुआ। तो देखिए घनाभ का घनाभ का विकर्ण बराबर कितना दिया हुआ है? बारह मीटर। घनाभ का विकर्ण दिया हुआ है बारह मीटर। तो घनाभ का विकर्ण का सूत्र क्या होता है? तो घनाभ का विकर्ण का सूत्र होता है अंडर रूट एल स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर जोड़ एच स्क्वायर बराबर बारह मीटर। तो ये होता है घनाभ का विकर्ण का सूत्र, यानी एल स्क्वायर मतलब लंबाई का वर्ग जोड़ बी स्क्वायर मतलब क्या हो गया चौड़ाई का वर्ग जोड़ एच मतलब हो गया ऊंचाई, यानी ऊंचाई का वर्ग। तो एल स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर जोड़ एच स्क्वायर, ठीक है, ये होता है घनाभ का विकर्ण का सूत्र। तो एल यानी लंबाई कितना मान लिए हैं, दो एक्स, चौड़ाई दो एक्स। तो देखिए हम लिख लेंगे दो एक्स का वर्ग जोड़ दो एक्स का वर्ग जोड़ एक्स का वर्ग बराबर बारह, अंडर रूट में है। तो लंबाई के जगह पे एल के जगह पे दो एक्स, बी के जगह पे यानी चौड़ाई की जगह पे भी दो एक्स और ऊंचाई की जगह पे एक्स रख लेंगे। अब इसको तो ये हो जाएगा देखिए दो एक्स का वर्ग क्या हो जाएगा, दो दूना चार, यानी चार एक्स का वर्ग जोड़ चार एक्स का वर्ग जोड़ एक्स का वर्ग अंडर रूट बराबर बारह। चार चार आठ एक नौ, यानी नौ एक्स स्क्वायर का वर्ग बरा अंडर रूट नौ एक्स स्क्वायर। देखिए सबको जोड़ देंगे, चार चार आठ एक नौ, सब एक्स स्क्वायर है इसलिए जुड़ जाएगा, चार चार आठ एक नौ, यानी नौ एक्स स्क्वायर अंडर रूट बराबर बारह। इस तरह लिख लेंगे। अब देखिए नौ x square under root, under root में है तो नौ का वर्गमूल क्या होता है तीन, एक्स स्क्वायर का वर्गमूल एक्स हो जाएगा, यानी तीन एक्स बराबर बारह हो जाएगा। ठीक है, अंडर रूट में है यानी नौ का वर्गमूल लिख देंगे और एक्स स्क्वायर, तो एक्स एक एक्स बाहर हो जाएगा, यानी तीन एक्स बराबर बारह, तो एक्स बराबर कितना आ गया, तो अतः एक्स बराबर हो जाएगा बारह बटा तीन यानी चार, तीन चौक बारह, तो एक्स बराबर कितना आ गया चार। अब हमसे पूछ रहा है उसका आयतन ज्ञात कीजिए, तो देखिए एक्स चार आ गया है तो लंबाई तो लिख लेंगे, अतः आयताकार ठोस, आयताकार ठोस जो कि घनाभ है, ठीक है, घनाभ के जैसा है कि लंबाई, तो x का मान आ गया है चार, तो लंबाई दो एक्स हम माने थे, यानी दो गुना चार यानी कितना हो गया आठ मीटर। ठीक है, चौड़ाई, चौड़ाई भी दो एक्स है तो दो गुना चार, एक्स बराबर चार आ गया है तो आठ मीटर। और ऊंचाई, ऊंचाई एक्स माने थे जो कि है चार मीटर, तो ऊंचाई बराबर चार मीटर। तो लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई ज्ञात हो चुका है क्योंकि x का मान चार आ गया है, देखिए x बराबर चार। तो अब हम जो हम माने थे ऊंचाई x माने थे, लंबाई दो एक्स और चौड़ाई दो एक्स, तो, तो दो चार दूना आठ, चार दूना आठ और एक्स चार। अब क्या पूछ रहा है आयतन, तो देखिए आयतन बराबर क्या होता है, आयतन का सूत्र होता है L into B into H. तो एल कितना है यानी लंबाई कितना है आठ, चौड़ाई भी आठ है, ऊंचाई चार है, सब मीटर में है, इसीलिए आयतन घन मीटर में आएगा। तो अठ अठी चौंसठ, चौंसठ चौक, तो अठी अठी चौंसठ, चार चौक सोलह, छः चौक चौबीस, एक पच्चीस, यानी दो सौ छप्पन घन मीटर। तो इसका उत्तर आएगा दो सौ छप्पन घन मीटर आयतन। किसका आयतन निकालने के लिए कह रहा था? तो आयताकार ठोस का आयतन यानी घनाभ का। तो इसका उत्तर देखिए आ चुका है। तो इस तरह प्रश्न इक्कीस हल करेंगे।